नमस्कार आप देख रहे हैं बिहारी नूच और मैं अभेविशाल स्वागत कता हूँ आपका हमारे इस खास कारकरम कौन मारेगा बाजी में बिहार में विधानसभा चुनाओ को लेकर राजनिती तेज हो गई है चुनाओ आयोग द्वारा चुनाओ के तारीखों की घोसना कर दी गई है ऐसे में राजनितिक पाटियों के द्वारा उमिद्वारों की घोसना की जा रही है पहले चरण के नमानकन की प्रकरिया समाप्त हो चुकी है अब दूसरे चरण के नमानकन के लेकर अजी सूचना जारी कर दी गई है ऐसे में आज हम इमाम गंज विधान सबाद छेतर के बारे में बात करें इमाम गंज में इस बार हम पाटी के प्रमुक जीतन राम माजी चुनाओ मैदान में हैं, वहीं राज़त के तरब से उद्धे नरायन चौधरी को टिकट दिया गया है। इमाम गंज विधान सबाद चुनाओ इस बार कई मायनों में काफी महत्वपूर्ण है। हम आपको इमाम गंज विधान सबाद चुनाओ के वरतमान में चल रही राजनेतिक इस्थिति के बारे में विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले एक नजर इस विधान सबाद चुनाओ के बारे में। और जद्यू के बीच भिरंद रहा था, क्योंकि जद्यू 2015 विधान सभाचनाओं में महागडवंदन का हिस्सा हुआ करती थी, और हम NDA के साथ चनाओं मैदान में थी, इस विधान सभाचनाओं में हम और राज़त के बीच में सिधी लराई हुई थी, हम के तरब से चनाओं म 80 वोट मिले थे, ऐसे में इन दोनों नेताओं के बीच हार जीत का अंतर 29,408 वोटों का रहा था, हम प्रमुग जीतरराम माजी बिहार के पुरू मुख्य मंत्री रहे हैं, तो वहीं उद्य नरायन चौदरी बिहार विधान सभा के अध्यक्ष भी रहे हैं, अब बात करते ह हैं, चुनावी साल 2010 की, साल 2010 के चुनाव पर नाम को देखें, तो इस साल यहां जद्यू का परचम लहाया, जद्यू से उद्य नरायन चौदरी विधायक हुए थे, उन्हें 44,126 वोट प्राप्थ हुआ था, वहीं इस चुनाव में प्रतिद्वंदी उमिद्वार की बात की जाए, तो राजत से रोसन कुमार रहे थे, इन्हें इस चुनाव में 42,915 वोट मिरा था, और वे तकरीबन 1,211 वोट से हार गये थे, अब हम बात करते हैं, चुनावी साल 2005 की, चुनावी साल 2005 की नतीजों की तरब जहां जद्यू से उद्यू से उद्य नरायन चौदरी अब हम रूप करते हैं साल 2005 की जहां समता पार्टी ने ही विधायक की कुर्सी जीती थी, लेकिन सक्स की बात करें तो वे बदले हुए थे, समता पार्टी ने अपने प्रतिदिदीश राम स्वरूप पासवान को उतारा था और वे विधायक चुने गये थे इससे पहले चुनावी वर्ष 1990 की बात की जाए तो इस वर्ष जनता दल विजटा रही थी, जनता दल से उदय नरायन चौदरी ही विधायक रहे थे, इमामगंज सीट पर वे 20 सालों तक जन प्रतिने धीर बने रहे हैं इमामगंज विधानसवाच्षेत्र की विकास कारियों पर नजर डालें, तो इस मामले में अस्थानियक जनता की बोल है कि डुमडिया से पटना तक सरक का निर्मान हुआ है, बिजली की समस्या से निजात मिली है, जारखंड से जोरने के लिए सरके बन चुकी है, नकसली प मुर्ते हैं चुनावी मुद्दो की तरफ, जो काफी महत्तोपूर्ण है, अस्थानिये लोगों के अनुसार सीचाई की पड़याप्त वश्था होनी चाहिए, इसके अलावा आज की सबसे बड़ी मांग और उभरती समस्या बेरोजगारी है, इसके निदान के लिए राजद के खाते में गई है, ऐसे में पिछले विधान सबाद चुनाओ के प्रत्यासी एक बार फिर से आमने सामने है, उद्धै नरायन चौद्री ने जद्यू को छोर कर राजद का दामन थाम लिया है, लेकिन पिछले पांस साल के दोरान हम ने भी NDA के साथ छोर कर महाग बार होगा जब राजद के टिकट पर चनाओ मैदान में उत्रेंगे, ऐसे में यह देखना दिल्चस्प है कि इमाम गंज की जनता इस बार किसे अपना नेता मानती है, अभी के लिए बस इतना ही, बिहार की तमाम बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहे ह बिहारी नियूज